हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में क्लास इलेवेंथ का एक और क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये हम प्रूव करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। एल एच एस है sine twenty degree, sine forty degree, sine sixty degree and sine eighty degrees. इसको प्रूव करना है थ्री अपॉन सिक्सटीन के इक्वल। तो पहले देखो कि इन चारों वैल्यूज़ में से कौन सी वैल्यू को पता है। आपको सिर्फ इसके अलावा कोई भी वैल्यू पता नहीं होगी। साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री अपॉन टू, तो simply write root three upon two here, और बाकी तीनों चीज़ें अंदर, साइन एटी, साइन फोर्टी और साइन ट्वेंटी। ठीक है, इसके बाद ध्यान से देखो, सबसे बड़ा जो एंगल है इसके अंदर वो कौन सा है और सबसे छोटा कौन सा है। इनको ग्रुप कर लो, फ़ायदा होता है काफ़ी। रूट थ्री अपॉन टू, तो साइन एट्टी डिग्री और साइन ट्वेंटी डिग्री एक तरफ कर दिया और साइन फोर्टी मैंने साइड में कर दिया। अब क्या करना है, इस पूरी चीज़ को टू से मल्टीप्लाई करो और टू से डिवाइड करो। तो बाहर क्या आ गया, रूट थ्री अपॉन फोर, और अंदर आया टू साइन एटी साइन ट्वेंटी। देखते हैं किसके इक्वल होता है। आपने पढ़ा होगा two sine A sine B is equal to cos A minus B minus cos A plus B के इक्वल होता है। तो ये आ जाएगा cos A minus B cos sixty minus cos A plus B that is hundred, फिर उसके बाद साइन फोर्टी। इसके बाद ध्यान से देखो, कॉस सिक्सटी आपको पता है वन बाई टू होता है, तो रिप्लेस कर दो one by two minus cos hundred whole multiplied by sine forty. ठीक है, इसके बाद क्या करें, ना तो आपको कॉस हंड्रेड पता ना आपको साइन फोर्टी पता, तो फिर से करते हैं grouping. Root three by four one by two sine forty minus cos hundred और साइन फोर्टी। ठीक है, यही तो होगा। हाफ को इससे इंटू करो ये आ गया, और कॉस हंड्रेड को इससे इंटू करो ये आ गया। अब यहाँ पर वही चीज़ करने वाला हूँ, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड। ठीक है, अब देखो root three by four one by two sine forty minus half two cos A sine B. क्या फॉर्मूला होता है, two cos A sine B, लिख लेते हैं two cos A sine B, two cos A sine B, ये होता है sine A plus B minus sine A minus B, ठीक है, ये साइन है, sine A plus B minus sine A minus B. तो ये अप्लाई करते हैं, देखते हैं इस स्टेप क्या बनने वाला है। तो ये आ गया sine A plus B sine 140 minus sine A minus B sine 60, ठीक है। आगे देखो root three by four half sine forty minus one upon two sine one forty plus one by two sine six, sine sixty, वो कितना होता है रूट थ्री बाई टू। अब देखो ध्यान से, root three upon four sine forty, इसको क्या लिख सकते हो आप, sine one eighty minus forty plus root three by four, ठीक है। अब देखो sine one eighty minus theta क्या होता है, ध्यान से देखो, sine one eighty minus theta होता है आपका साइन थीटा। तो अगर इसको मैं फॉलो करता हूँ यहाँ पर इस चीज़ को, तो क्या आएगा root three by four half sine forty minus half sine forty plus root three upon four. अगर मैंने फोर्टी बोला इसका मतलब फोर्टी डिग्री है, तो जहाँ जहाँ रह गया वो समझ जाना खुद ही, जो कटता है काट दो, तो बचा क्या root three by four into root three by four, जो बन जाता है थ्री बाई सिक्सटीन, जो कि आर एच एस है, ठीक है। हमारा आर एच एस प्रूव हो गया। Thanks for watching my video, have a nice day.